Hello students, welcome back to my YouTube channel PROF.SHUBHAM TIWARI, जहां पे चल रहा है हमारा TYBCom class sem 5 complete costaccounting के सीरीज। एंड जब मैं सीए की बात करता हूं तो यहाँ पे सबसे पहला और मुझे लग रहा है कि एक ऐसी क्लास जहाँ पे नंबर ऑफ लेक्चर्स आप देखोगे बहुत ज़्यादा जा रहे हैं, बट ध्यान रखना बहुत सिस्टमेटिक मैं क्लास प्रोवाइड कराया हूँ। और सबसे लास्ट और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में से एक मैं बोलूँगा, आज का टॉपिक है materialcost में EOQ means economicorderquantity। कल की हमारी थ्योरेटिकल क्लास हो चुकी है, मतलब जहाँ पे हमने सीखा भाई economicorderquantity क्या होता है, उसका फॉर्मूला क्या है, टेबल मेथड कितने, मीन्स एक तो हमारा फॉर्मूला बेस है, सेकंड हमारा टेबल मेथड आता है। eoq में प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से तीन कॉन्सेप्ट हैं। प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भाई, अ, फॉर्मूले मेथड में ध्यान रखना, मेथड कितने दो, table method, formula method, table method, formula method, clear कर रहा हूँ आपका। टेबल मेथड में तो भाई एक ही मेथड एक ही कॉन्सेप्ट आप बोल सकते हो, मैं करा दूंगा पाँच से आई थिंक चार से पाँच क्लास, मतलब उसमें भी टाइप्स हैं बट वो मैं एक ही काउंट करूंगा। बट यहाँ पे economicorderquantity फॉर्मूले वाले में मैं तीन टाइप डिवाइड कर रहा हूँ। एक तो बेसिक, जहाँ पे बेसिक, अ, टॉपिक अपने को दिए होंगे economicorderquantity के, इसकी एटलीस्ट आएगी चार से पाँच क्लास। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है टेन मार्क्स का, मतलब आप ये बोल सकते हो अगर materialcost में पिक करो दो इंपॉर्टेंट टॉपिक तो आपकी एक तो फीफो वेटेड में से एक आने का चांस है, सेकंड आपका economicorderquantity, मतलब ये दो मोस्ट आईएमपी वाले हैं, इसीलिए इसमें हर एक कॉन्सेप्ट क्लियर होना आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। इसीलिए economicorderquantity में बेसिक के आई थिंक तीन से चार पाँच क्लास जब तक, अ, भाई जितने टाइप्स ऑफ सम मेरी नज़र में रहेंगे करा के दूंगा। उसके बाद आएगा cost concept, economicorderquantity का कॉस्ट एंड देन डिस्काउंट, मतलब तीन टाइप्स ऑफ सम फॉर्मूले वाले में है। क्लियर है? आई थिंक क्लियर होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। एग्जाम्पल नंबर वन लिया जा रहा है भाई, from the following particulars find out the economicorderquantity। Clear mention है, क्लियर मेंशन किया है। क्या क्या डिटेल्स है भाई, एनुअल डिमांड दे के रखा है, ऑर्डरिंग कॉस्ट है, inventory carrying cost per annum per unit. इसमें ध्यान रखना इंपॉर्टेंट, अ, चीज आपकी क्या रखने लायक है वो ध्यान रखना। यही चीज अगर आप फाइंड करना सीख गए तो भाई ये टॉपिक आपके लिए बहुत सिंपल हो जाएगा। जैसे, जैसे economicorderquantity फॉर्मूला क्या है, जरा ध्यान से समझ रहा। फॉर्मूला है under root two A O upon में सी, ये आपका फॉर्मूला है। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन चीज है, अब आप समझो। economicorderquantity का formula under root two A. अब ए का मतलब यहाँ पे क्या होता है, ऑलरेडी देखो यहाँ पे दिया है एनुअल डिमांड, ध्यान से रखना और आगे क्या कंफ्यूजन करेंगे वो भी हर एक चीज़ सीखना। भाई एनुअल डिमांड, साल की डिमांड चाहिए, आगे आने वाले एग्जाम में, अ, सम में मंथ का भी हो सकता है तो आपको ईयर में कन्वर्ट पड़ेगा। डे का डिमांड दे सकते हैं, साल का डिमांड में कन्वर्ट करने पड़ेगा। वीक का दे सकते हैं, साल में कन्वर्ट करना पड़ेगा। मतलब समझ रहे हैं क्या भाई, यहाँ पे ये तो पहला एग्जाम्पल इसलिए सीधा दिया भाई एनुअल डिमांड, साल की डिमांड कितना भाई सामने दिया यूनिट। बट आगे आने वाले एग्जाम्पल्स में मंथ का भी दे सकते हैं, क्वार्टर का भी देख सकते हैं, वीक का भी दे सकते हैं, पर डे का भी दे सकते हैं। तो हमें उसको कन्वर्ट करना पड़ेगा सर एनुअल डिमांड में, मतलब साल की डिमांड में। अगर मंथ का दिया तो सर मल्टीप्लाई बारह कर दूंगा, डे का दिया तो मल्टीप्लाई थ्री सिक्सटी फाइव कर दूंगा, वीक का दिया तो मल्टीप्लाई फिफ्टी टू कर दूंगा। क्यों कर दूंगा समझ में आ रहा है? I think समझा होगा, बेसिक चीज़ है वो। एंड सेकेंड क्या है भाई, ओ, ओ का तो यहाँ पे लिखा है भाई ऑर्डरिंग कॉस्ट। एंड लास्ट है आपका सी, हाईलाइट कर लो। प्रॉब्लम कंफ्यूजन जहाँ पे करेंगे आपको, एक तो इसके साथ क्या कर सकते हैं बता दिया, मंथ दे सकते हैं, पर वीक देख सकते हैं भाई, डे का दे सकते हैं। तो आप कन्वर्ट कैसे करेंगे आगे आने वाले सम्स में भी देखेंगे। एंड सबसे प्रॉब्लम का काम यहाँ पे कर सकते हैं आपके साथ सी के साथ। अब सी का मतलब क्या होता है जरा देखो, यहाँ पे ऑलरेडी पहला समय तो करके दिया भाई, carrying cost per annum per unit, दो इंपॉर्टेंट चीज है। कैरिंग कॉस्ट तो हमें चाहिए बट पर एनम साल का चाहिए, बट पर यूनिट चाहिए भाई, एक यूनिट का ही चाहिए, पूरे साल का एक ही यूनिट का हमें चाहिए। कैरिंग कॉस्ट, कैरिंग कॉस्ट ध्यान रखना, carrying cost per annum per unit, per annum per unit. पहला समय इसलिए बहुत सिंपल लिया भाई, सब डिटेल्स हमें दिया गया पहले से ही, अभी आगे वाले सब में ऐसा होगा नहीं, निकालना पड़ेगा। एनुअल डिमांड कितना दे के रखा है सामने देख लो, twelve thousand units. Ordering cost कितना दे के रखा है सर, नाइन्टी पर ऑर्डर है। कैरिंग कॉस्ट के केस में याद रख लो पर एनम चाहिए, पर यूनिट हमें चाहिए, रुपीज़ फिफ्टीन है, मतलब इसमें तो भाई सब दिया ही है, आपको सिर्फ, अ, फॉर्मूले में वैल्यू पुट कर दो, आंसर निकाल लो। चलिए पुट करते हैं फॉर्मूले में वैल्यू, टू इंटू ए, ए का मतलब एनुअल डिमांड सामने दिख रहा है कितना दिया है, इंटू ओ ऑर्डरिंग कॉस्ट कितना दिया है भाई ninety, ninety divide by, divide by C, C का मतलब कैरिंग कॉस्ट कितना दे के रखा है फिफ्टीन। कैल्सी का यूज कर लो, two into twelve thousand into ninety किया, टू सिक्सटीन आ रहा है, two one six one two three four zero divide by fifteen, divide by fifteen किया, डिवाइड बाई फिफ्टीन किया, One double four one two three zero, square root लो 379.47। ध्यान रखना पॉइंट में कभी भी आंसर नहीं आएगा क्योंकि आप यूनिट्स निकाल रहे हो तो इसको राउंड फिगर आपको करना पड़ेगा। और फाइनल आंसर जो आएगा 379 यूनिट्स, अदरवाइज आप लिख सकते हो भाई 380 यूनिट्स अप्रॉक्स। दो ही आंसर पॉसिबल है, अब इससे ज़्यादा डिफरेंस नहीं आ सकता। अगर आप एग्जैक्ट आंसर लिखना चाहते हो तो भाई 379 ही काउंट होगा क्योंकि पॉइंट फोर सेवन है तो फोर सेवन है तो मतलब नंबर रहेगा। बट अगर 380 आप लिख रहे हो तो आपको अप्रॉक्स लिखना पड़ेगा, अप्रॉक्स उतना आंसर आएगा। क्लियर है? नोट कर लो पहला सम, आप नोट कर लीजिए पहला सम लिख लिया। पहला सम सिंपल था, बट आगे आने वाले एग्जाम्पल्स इतने सिंपल नहीं रहेंगे जितना आप सोच रहे हो। आ जाओ इधर पे, मैंने क्या बताया, देखो सिंपल सा कॉन्सेप्ट आपको ध्यान में रखना है। हमें ढूंढना है सर ए, हमें ढूंढना है भाई ओ, हमें ढूंढना है सी, यही तो ढूंढना है। क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। A producer has estimated annual purchase requirement of 30,000 units of a material. ध्यान रखो क्लियर वर्ड बता दिया, एनुअल परचेज दे के रखा मतलब साल का परचेज, और ए का मतलब यही होता है सर एनुअल डिमांड। ए का मतलब ही तो यही होता है भाई एनुअल डिमांड। कितना दिया था सामने दिख रहा है भाई 30,000। कोई डाउट तो नहीं किसी को इसमें, मुझे नहीं लगता किसी को कोई प्रॉब्लम होगी। क्लियर है? आगे पढ़ते हैं जरा सा। वो मतलब क्या बताया था भाई, ऑर्डरिंग कॉस्ट। वो मतलब है भाई ऑर्डरिंग कॉस्ट। सी का मतलब होता है भाई carrying cost, carrying cost per unit per annum. यही तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, per unit per annum. But कोई प्रॉब्लम नहीं, एक एक बेसिक कॉन्सेप्ट आपके क्लियर कराते हुए चलेंगे। चलो ऑर्डरिंग कॉस्ट पहला ढूंढते हैं, लाइन पढ़ते फिर से क्या है भाई, unit price of material is rupees fifty. जब भी ध्यान रखना यूनिट प्राइस अपने को दिया होगा मटेरियल का मतलब सिंगल कमोडिटी का प्राइस दिया होगा, इसका मतलब कैरिंग कॉस्ट डायरेक्टली नहीं मिलेगा, वो निकालना पड़ेगा। कैसे वो भी सीखेंगे अभी। Annual cost of carrying inventory is 20%। मुझे लगा ही तक हमेशा ऐसा देगा, कब देगा, परसेंटेज में आपको कैरिंग कॉस्ट दिया होगा, कब, जब आपको मोस्टली केसेस में भाई यूनिट प्राइस ऑफ मटेरियल दिया होता है। यूनिट प्राइस ऑफ मटेरियल कितना दे के रखा है 50, और यहाँ पे लाइन क्या बता रहा है जरा ध्यान रखो, एनुअल कॉस्ट, हमें एनुअल कॉस्ट चाहिए थी भाई पर एनम चाहिए ऑफ कैरिंग इन्वेंट्री कितना परसेंट है 20%। जब हमें दिया है भाई यूनिट प्राइस ऑफ मटेरियल कितना है भाई 50, तो 50 का निकाल लो सीधा जो परसेंटेज है साल का वो कर लिया तो आ गया 10, आ गया आंसर।
हमें क्या चाहिए सर? पर यूनिट। तो पर यूनिट देखो ना, ये दिया है कि नहीं दिया है? बिल्कुल दिया है। और हमें चाहिए sir per annum. Per annum देखो एनुअल कॉस्ट दे के रखा है कैरिंग, क्लियर बता रहा भाई। तो हमें जब ये पता है भाई, सॉरी पर यूनिट पता है तो मल्टीप्लाई अगर कर दूंगा जो परसेंटेज वाले से तो आ जाएगा। आ गया आगे का कॉन्सेप्ट। ऑर्डरिंग कॉस्ट क्लियर दे के रखा है 60, हो गया 60। अब जो यहाँ पे आपके लिए एक न्यू कॉन्सेप्ट था वो यही था। जब कभी भी ध्यान रखना यूनिट प्राइस ऑफ मटेरियल दिया है तो आपको ये जरूर परसेंटेज में दिया होगा। परसेंटेज में ध्यान रखना एनुअल साल का लिखा होगा भाई, क्योंकि यहाँ पे लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है। पर यूनिट, पर यूनिट का मटेरियल का कॉस्ट दिया था, बट पर एनम नहीं बोला था सर। पर एनम के लिए इन्होंने हिंट दिया है, यहाँ पे देखो सामने देखो एनुअल कॉस्ट दे के रखा है, तो परसेंट निकाल लेना हो जाएगा। अगर ये काम आपने कर लिया तो सीधा फॉर्मूला अप्लाई करो और आंसर निकाल लो। फॉर्मूला क्या है भाई eoq का, आ जाओ स्टार्टिंग से। eoq का फॉर्मूला है टू ए ओ अपॉन में सी। चलिए वैल्यू पुट करेंगे, टू ए, ए का मतलब यहाँ पे दिख रहा है thirty thousand into O, O का मतलब ऑर्डरिंग कॉस्ट है sixty divide by C means carrying cost कितना मिला ten. Multiply two into thirty thousand into sixty किया thirty six, one two three four five divide by ten किया तो सिंगल जीरो कैंसिल हो जाएगा, कितना बचेगा two two four four zero, कितना जीरो फोर जीरो। इसको आप थोड़ा सा और साइड करता हूँ मैं, और फाइनल आंसर आ रहा है, स्क्वायर रूट ले लो इसका, divide by ten and square root six hundred unit, six hundred unit note कर लो। जितने भी डाउट्स कंफ्यूजन न्यू कॉन्सेप्ट आपके लिए आएंगे मेंशन करता रहूंगा और हाईलाइट कर रहा हूँ, ये न्यू कॉन्सेप्ट था, नोट कर लेना आप। ये अगर क्लियर है भाई तो एक और डिफरेंट सम जहाँ पे आपको थोड़ा और दिमाग लगाना है, आपको जहाँ पे और दिमाग लगाना है भाई। सर हमें चाहिए ए, ए मीन्स होता है भाई एनुअल डिमांड, हमें चाहिए ओ, ओ का मतलब होता है भाई ऑर्डरिंग कॉस्ट, हमें चाहिए सी, सी का मतलब carrying cost per unit per annum.
सम जरा देखो बहुत अच्छे तरीके से। About 50 items are required every day, यही इंपॉर्टेंट चीज आपको बताई गई थी। अब यहाँ पे मेंशन किया भाई एवरी डे, बट ये टॉपिक बोला एनुअल डिमांड हमें चाहिए, साल का डिमांड चाहिए। पर डे का कितना है 50, तो मल्टीप्लाई कितने से करोगे 365 डेज हमारे होते हैं ना, तो इसलिए 365 से मल्टीप्लाई होगा, क्योंकि हमें चाहिए भैया एनुअल डिमांड। हमें क्या चाहिए एनुअल डिमांड। अगर पर डे का डिमांड है तो मल्टीप्लाई 365 कर दूंगा, साल की डिमांड आ जाएगी, क्योंकि एक साल में होते हैं 365 डेज। मल्टीप्लाई करते हैं तो 50 इंटू 365 किया eighteen thousand, 18,250 units. अब ऐसे ही न्यू कॉन्सेप्ट आपके लिए आते रहेंगे, मतलब यहाँ पे आपके लिए ये नया कॉन्सेप्ट आया, बट बेसिक था, बेसिक एक नहीं है। और ये सी बी, सी बी आपके लिए न्यू आने वाला है, क्या आएगा देखते हैं ये भी जरा आगे का डिटेल्स पढ़ते हैं। A fix cost of rupees fifty per order, per order कितना कॉस्ट है भाई 50। तो ऑर्डरिंग कॉस्ट को लेके मोस्टली कभी प्रॉब्लम होता ही नहीं, कैरिंग कॉस्ट को लेके प्रॉब्लम हमेशा आएगी, जैसा कि यहाँ आने वाला है फिर से। Placing an order, the inventory carrying cost per item, per item मतलब पर यूनिट तो दिया है, बट प्रॉब्लम है कि भाई पर ईयर चाहिए, यहाँ पे पर डे दिया है, ध्यान से देखो आप क्या दिया भाई, पर डे दिया है 0.02, तो मल्टीप्लाई कितना करोगे 365, क्योंकि हमें चाहिए पर एनम, पर डे दिया है तो मल्टीप्लाई 365 कर दूंगा, पर यूनिट तो दिया था भाई, ये तो दिया है, ये तो दिया है, लाइन पढ़ लो ना, इधर देखो ना, पर आइटम इंपॉर्टेंट चीज है भाई, ये तो दिया है बट पर एनम नहीं दिया है, पर डे दिया तो पर डे दिया तो मल्टीप्लाई कर दूंगा, कर देते हैं 0.02 इंटू 365 किया 7.3 आ रहा है। अगर यही कॉन्सेप्ट आपके लिए आ गया तो भाई आगे तो फॉर्मूला ही है ना, सबसे इंपॉर्टेंट क्या था ये समझना आपके लिए, और ये अगर क्लियर है तो आगे कुछ प्रॉब्लम ही नहीं है, आगे प्रॉब्लम नहीं है। Economic order quantity formula two A O upon में सी, वैल्यू पुट करते हैं ज़रा इनकी, टू इंटू ए, ए का मतलब eighteen two fifty into C, sorry O, two A O, O means ordering cost कितना दिख रहा है फिफ्टी इंटू फिफ्टी अपॉन में सी बिलो तो कैरिंग कॉस्ट वाला कितना था seven point three, seven point three. चलिए multiply two into eighteen two fifty into fifty किया one eighty two, one eighty two five one two three triple zero divide by seven point three कर दो, डिवाइड बाई सेवन पॉइंट थ्री किया ट्वेंटी फाइव फोर जीरो, कितना आ रहा है मल्टीप्लाई करने पे कितना आ रहा है, 25 1 2 3 4, स्क्वायर रूट ले लो, स्क्वायर रूट कैल्सी पे स्क्वायर रूट देखो सामने रहता अपना, तो कितना आएगा 500, 500 यूनिट्स। ये आपका आ गया economicorderquantity. नोट कर लो आप इसको। चलिए क्लियर है, आई थिंक हर एक बच्चे का कॉन्सेप्ट यहाँ तक क्लियर होगा। ध्यान से रखना, बेसिक से स्टार्ट किया गया और बेसिक पॉइंट ऑफ व्यू से, मतलब एक एक टॉपिक करेंगे, क्योंकि मैंने पहले बताया कि भाई ये topic exam point of view से काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है और मोस्टली पेपर में पूछा गया है, क्योंकि दो टॉपिकों में मोस्ट आईएमपी बार बार मेंशन किया, एक तो economicorderquantity, सेकंड है भाई FIFO and weightedaveragemethod। तो वो तो आसान था, बट ये न्यू कॉन्सेप्ट है, इसलिए बहुत अच्छे तरीके से आपको करना पड़ेगा। क्लियर है, आई थिंक हर एक बच्चे का कॉन्सेप्ट यहाँ तक क्लियर होगा। फिर भी किसी बच्चे को आज की क्लास को लेके कोई डाउट, कोई कंफ्यूजन क्रिएट होता है तो ज़रूर नीचे कमेंट में ऐड करें, या फिर कॉन्सेप्ट क्लियर है, वीडियो आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लग रही है तो वीडियो को लाइक करना है, और जितना ज़्यादा पॉसिबल हो सके चैनल का लिंक हमारे कॉमर्स सेक्शन वाले बच्चों को ज़रूर शेयर करें ताकि उनको इस चैनल से बहुत सारा बेनिफिट्स मिल सके। तो चलिए मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।